नमस्कार प्रिय पाठकों, आज मैं एक अवधारणा से संबंधित एक विषय प्रस्तुत करता हूं जिसे अक्सर आकर्षण का नियम कहा जाता है। यद्यपि चरम रूप में मैंने इस बात पर विचार विमर्श किया कि क्या मुझे अपना हालिया ध्यान अनुभव, प्राण प्रतिष्ठा समारोह से अंतर्दृष्टि या मेलेरिगामी पर विचार साझा करना चाहिए। हालांकि यह देखते हुए कि मेरा हालिया ध्यान अनुभव कुछ पाठकों को परेशान कर सकता है, मैंने इसे साझा करने को स्थगित करने का विकल्प चुना और मैं प्राण प्रतिष्ठा पर चर्चा को किसी और समय के लिए सहेज कर रखूंगा। इसके बजाय आइए आप जो कुछ भी चाहते हैं उसे प्राप्त करने की कला में गहराई से उतरें। हालांकि मुझे इसके उपयोग के प्रति सावधान रहना चाहिए या कम से कम मेलेरिगामी नामक अभ्यास के लाभों से अधिक कमियों को रेखांकित करना चाहिए। मेलेरिगामी एक प्राचीन विज्ञान है जो व्यक्तियों को स्वाभाविक रूप से उनके जीवन लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायता करने के लिए डिजाइन किया गया है। पूरे इतिहास में इसका उपयोग जीवन साथी की खोज सहित विभिन्न उद्देश्यों को पूरा करने के लिए किया गया है। छिपे हुए सूत्रों में निहित यह तकनीक अनुप्रयोग के एक लंबे समय तक चलने वाले इतिहास का दावा करती है। मेलेरिगैमी उतना ही सरल। यह कल्पना करें, यह एक आलसी रविवार दोपहर है और आप शनिवार की रात से भूखे हैं। आप भोजन की तलाश में बाहर निकलते हैं और अचानक आपको ऐसे ढेर सारे रेस्तरां दिखाई देते हैं जिन्हें आपने पहले कभी नहीं देखा है। आपकी भूख ने आपका ध्यान केंद्रित कर दिया है केवल जीविका खोजने पर, अपने आसपास की हर चीज को छानने पर। इसी तरह जब कोई प्यार में होता है तो उसका ध्यान अपने प्रिय पर केंद्रित हो जाता है, अक्सर अन्य विचारों को छोड़कर। यह सरल सादृश्य मेलेरिगामी के सार को समाहित करता है और कई लोगों के लिए यह विश्वास करना कठिन है कि लक्ष्य प्राप्त करना इतना सरल हो सकता है। आइए एक प्रयोग करके देखें। मैं आपको तस्वीरें दिखाऊंगा और यदि आपको कोई विशेष वस्तु पसंद है तो यह बहुत संभव है कि आप उसकी लालसा करने लगें। सुनिश्चित करें कि आप छवि की प्रशंसा करने के लिए कम से कम 20 सेकंड का समय लें। सभी विवरण देखें। कल्पना कीजिए कि आप इसका आनंद ले रहे हैं। आखिरी छवि में हर कोई अलग-अलग चीजों की कल्पना करेगा। उदाहरण के लिए, एक अकेली लड़की या लड़का किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति के साथ होने की भावना की कल्पना करेगा। एक भूखा व्यक्ति भोजन का आनंद लेना चाहेगा। एक रचनात्मक व्यक्ति पियानो के ब्रांड या उस गाने के बारे में उत्सुक होगा जिसे ऐसे में बजाया जाना चाहिए। माहौल, कुछ लोग गर्म हवा के गुब्बारे में रहने का अनुभव करने के लिए उत्सुक होंगे और अन्य लोग एक से अधिक चीजों की इच्छा करेंगे और यहीं मेरे मित्रों समस्या निहित है।
मेलेरीगामी के चरण। एक, सुबह जल्दी उठें। मेलेरीगामी का सुझाव है कि सुबह जल्दी उठें, स्नान करने के बाद और नाश्ते से पहले यह ध्यान करने से दिन के लिए टोन सेट करने में मदद मिलती है और आप दिन की गतिविधियों के लिए तैयार हो जाते हैं। दो, ध्यान। ध्यान मुद्रा में बैठें और पीने के पानी का एक गिलास अपने सामने रखें, अपनी आंखें बंद करें और तेईस सांसें लें, यह कल्पना करते हुए कि आपने अपना लक्ष्य प्राप्त कर लिया है। तेईस बार सांस पूरी करने के बाद आंखें खोलें और पानी पी लें। फिर अपनी आंखें फिर से बंद करें और ग्यारह सांसें लें। अपने लक्ष्य के अलावा किसी और चीज के बारे में सोचें। इससे आपको अपना लक्ष्य हासिल करने के बाद फोकस और नियंत्रण बनाए रखने में मदद मिलती है। तीन, विजुअलाइजेशन। मेलेरीगामी विजुअलाइजेशन की शक्ति पर जोर देती है। अपने लक्ष्य की कल्पना करके आप उसे वास्तविकता में प्रकट कर सकते हैं। यह तकनीक आपको पूरी प्रक्रिया के दौरान केंद्रित और प्रेरित रहने में मदद करती है। चार, अपने लक्ष्यों की जांच करें। अपने लघु और दीर्घकालिक लक्ष्य लिखें। उन्हें प्राप्त करने के लिए आपके द्वारा उठाए जाने वाले कदमों की पहचान करें। इससे आपको अपने लक्ष्यों को प्रबंधनीय कार्यों में विभाजित करने और अपनी प्रगति को ट्रैक करने में मदद मिलती है। पांच, अभ्यास। मेलेरीगामी एक ऐसी तकनीक है जिसके लिए अभ्यास की आवश्यकता होती है। अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए ऊपर बताए गए चरणों और तकनीकों का लगातार पालन करें। छह, सकारात्मक दृष्टिकोण बनाए रखें। सकारात्मक दृष्टिकोण रखें और खुद पर विश्वास रखें। इससे आपको प्रेरित रहने और प्रक्रिया के दौरान आने वाली किसी भी बाधा को दूर करने में मदद मिलती है। मेलेरीगामी का अभ्यास करते समय बाधाएं। सकारात्मक मानसिकता बनाए रखें। जब बाधाओं का सामना करना पड़े तो सकारात्मक मानसिकता बनाए रखना महत्वपूर्ण है। मेलेरीगामी की शक्ति पर विश्वास करें और अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के बारे में आशावादी बने रहें। मेलेरीगामी का अभ्यास करते समय कुछ सामान्य गलतियों से बचना चाहिए। एक, तकनीक का लगातार पालन न करना। मेलेरीगामी को अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए लगातार अभ्यास की आवश्यकता होती है। कदमों को छोड़ने या तकनीक का नियमित रूप से पालन न करने से बचें। दो, ध्यान के दौरान फोकस की कमी। ध्यान चरण के दौरान अपने लक्ष्य पर ध्यान बनाए रखना आवश्यक है। बाहरी कारकों से विचलित होने या अन्य चीजों के बारे में सोचने से बचें। तीन, अपने लक्ष्य की कल्पना न करना। विजुअलाइजेशन मेलेरीगामी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। ध्यान चरण के दौरान अपने लक्ष्य को स्पष्ट और स्पष्ट रूप से देखना सुनिश्चित करें।
चार, सकारात्मक दृष्टिकोण न रखना। सकारात्मक दृष्टिकोण रखें और खुद पर विश्वास रखें। इससे आपको प्रेरित रहने और प्रक्रिया के दौरान आने वाली किसी भी बाधा को दूर करने में मदद मिलती है। पाँच, अपने लक्ष्यों की जांच न करना। अपने लघु और दीर्घकालिक लक्ष्य लिखें। उन्हें प्राप्त करने के लिए आपके द्वारा उठाए जाने वाले कदमों की पहचान करें। इससे आपको अपने लक्ष्यों को प्रबंधनीय कार्यों में विभाजित करने और अपनी प्रगति को ट्रैक करने में मदद मिलती है। छह, कृतज्ञता का अभ्यास न करना। अपना लक्ष्य प्राप्त करने के बाद अहंकारी होने या बदला लेने की कोशिश करने से बचें। इसके बजाय दूसरों को उनके लक्ष्य हासिल करने में मदद करने और सकारात्मक दृष्टिकोण बनाए रखने पर ध्यान केंद्रित करें। सात, धैर्य न रखना। मेलेरीगामी को काम करने में समय लग सकता है। यदि आपको तत्काल परिणाम न दिखें तो निराश होने से बचें और पूरी प्रक्रिया के दौरान धैर्य बनाए रखें। मेलेरीगैमी के नुकसान। मानव मस्तिष्क विचारों और कल्पना के निर्माता के रूप में कार्य करता है। जब किसी समस्या का सामना करना पड़ता है तो हमारा दिमाग सभी संभावित परिणामों की कल्पना करता है और मस्तिष्क पीड़ा को बढ़ा चढ़ाकर पेश करता है, जिससे चिंता पैदा होती है। इसके विपरीत, जब कोई अवसर मिलता है तो हम संभावित पुरस्कारों के बारे में बहुत अधिक सोचने लगते हैं, जिसके परिणामस्वरूप अक्सर असंतोष होता है। दिलचस्प बात यह है कि पिज्जा का आनंद लेने का विचार मात्र वास्तविक अनुभव से अधिक आनंददायक हो सकता है। रिश्तों के क्षेत्र में कई विवाह लड़खड़ा जाते हैं, भले ही व्यक्ति किसी ऐसे व्यक्ति से शादी कर ले जिससे वह प्यार करता है। यह विसंगति इसलिए उत्पन्न होती है क्योंकि वास्तविक जीवन की परिस्थितियां अक्सर हमारी कल्पनाशील अपेक्षाओं से काफी अलग होती हैं। आकर्षण के नियम का उपयोग करने का एक और महत्वपूर्ण दोष यह है कि मनुष्य को अपनी इच्छाओं को व्यक्त करने में चुनौती का सामना करना पड़ता है। गलत लोगों और स्थितियों को प्रकट करने से अंतिम परेशानियां हो सकती हैं, खासकर आज की दुनिया में, जहां कृत्रिम ऑनलाइन खुशी और व्यापक विज्ञापन का प्रचलन अक्सर शांति के बजाय अनजाने में समस्याओं को प्रकट करता है। अब मैं आपको मेलेरीगैमी की प्रक्रिया से परिचित कराता हूं और इसे अपनाने का निर्णय आप पर छोड़ता हूं। हालांकि व्यापक समझ के लिए उपलब्ध पुस्तकों को पढ़ना महत्वपूर्ण है। मेरे न्यूज़लेटर की बाधाओं को देखते हुए मैं आमतौर पर एक संक्षिप्त अवलोकन प्रदान करता हूं, जिसमें परिचय, प्रक्रिया, अनुभव, सावधानी इत्यादि जैसे पहलुओं को शामिल किया जाता है। इसलिए आप उपभोग करने के लिए चुने गए किसी भी ऑनलाइन सामग्री के प्रति अपने दृष्टिकोण में सावधानी बरतें।